आज <clears throat> हम बात करने जा रहे हैं magnetism एंड matter. तो बहुत सारी चीज़ें तो आपने देखा होगा कि सिलेबस से हटा दी गई हैं, देखा है ना? तो कुछ कुछ बातें हैं जो कि सिलेबस में हैं, तो उन्हीं को डिस्कस करेंगे। देखिए ध्यान से। सबसे पहली बात तो <clears throat> हंसी की बात यह है कि जब हम बहुत सारा magnetism पढ़ के अब आए हैं, तब यहाँ हमको बताया जा रहा है कि magnetism होता क्या है, तो ये बड़ा अजीब लग रहा है। लेकिन अब चूंकि जब बताया गया तभी हम भी बताएंगे। तो मैग्नेट के बारे में आपने पढ़ा होगा कि मैग्नीशिया नामक स्थान पे वहाँ जो शेफर्ड होते थे, वहाँ पर जो चरवाहे होते थे, भेड़ चढ़ाते थे, सुना होगा आपने उनको। उन, वो चूँकि अब ये तो हम नहीं कहेंगे कि उनके जूतों में नाल लगी थी, क्योंकि उसमें इतना डेवलपमेंट था नहीं कि जूते बनने लगे थे लेदर के और नाल लगी थी। वो लकड़ी वकड़ी जूते वूते पहनते होंगे या चप्पल पहनते होंगे, तो उस चप्पल वगैरह में कुछ लोहे की कीलें लगी होती थी। <clears throat> तो उनको लगता था कि उन कीलों को कोई खींच रहा नीचे की तरफ, तो वहाँ कुछ ऐसे सब्सटेंस पाए गए, ऐसे पत्थर पाए गए जिनको कि नाम मैग्नेट दिया गया because of the name of that place. ये आप जानते हैं, ज़्यादा उसकी कहानी में नहीं जाएंगे। इसके बाद उसमें हमने उसकी आर्टिफिशियल मेथड से मैग्नेट बनाना शुरू किया, वो सब तामझाम है, ज़्यादा उस डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूँ। अच्छा, मैग्नेट के बारे में हम शुरू करते हैं। देखो, मैग्नेट एक तो होता है आपके आर्टिफिशियल मैग्नेट जो बनाए गए, और एक होता है जो नेचुरल मैग्नेट आपको मिलते हैं, जो कि वहाँ से वहाँ पे पाए जाते थे मैग्नीशिया नामक शहर में। तो मैग्नेट में प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी पाई जाती हैं, बेसिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैग्नेट कौन-कौन सी हैं? कभी-कभी आती हैं कि बेसिक प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, बहुत टफ चीज़ नहीं है लेकिन पूछ ली जाती है। बेसिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैग्नेट मतलब कैसे आप पहचानेंगे कि ये मैग्नेट है। तो सबसे पहली चीज़ तो मैग्नेट की प्रॉपर्टी होती है जो कि अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी होती है, यानी वो आप Magnetic मटेरियल को अट्रैक्ट करता है। हमने वर्ड देखो क्या यूज किया है, Magnetic मटेरियल। मतलब अगर मैग्नेट के पास एक लोहे का बुरादा ले जाइए तो वो उसको मैग्नेट अट्रैक्ट कर लेगा, लकड़ी का ले जाओ तो नहीं करेगा, क्योंकि लकड़ी जो है वो Magnetic मटेरियल नहीं है। तो पहली तो उसकी प्रॉपर्टी होती है अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी। हम एक टुकड़ा ले गए और लोहे के बुरादे को उसने अट्रैक्ट कर लिया, हम समझ गए ये मैग्नेट है। दूसरी प्रॉपर्टी जो होती है उसमें डायरेक्टिव प्रॉपर्टी होती है, यानी वो एक डेफिनेट डायरेक्शन में रुकता है और जो उसका एंड अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन में रुकता है, रुकता है उसका हमने नाम दिया नॉर्थ पोल। मैं अर्थ की बात नहीं कर रहा हूं, हम जो हाथ में मैग्नेट पकड़े उसकी बात कर रहा हूं। ये मैग्नेट अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन में रुकता है, यानी हमारी जो ज्योग्राफी होती है उसके हिसाब से ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो जो पोल नॉर्थ में रुकता है उसको हम नॉर्थ पोल नाम दिए, जो पोल साउथ में रुकता है उसका हमने नाम दिया साउथ पोल। ठीक है, तीसरी प्रॉपर्टी होती है कि लाइक पोल रिपेल करते हैं, वो आप जानते हैं, लाइक चार्जेस भी रिपेल करते हैं, अनलाइक पोल अट्रैक्ट करते हैं। और दूसरी बात, मोनोपोल डज नॉट एग्जिस्ट, मतलब नॉर्थ पोल और साउथ पोल को अलग-अलग नहीं किया जा सकता। मैग्नेट के चाहे तो टुकड़े आप कर दीजिएगा, वो एक छोटे मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। तो ये चीज़ें आप जानते हैं, उसको हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। अच्छा, कुछ डेफिनेशन होती हैं। एक है Magnetic फील्ड क्या होता है, मैग्नेट के चारों ओर का वो फील्ड जिस पर कोई Magnetic मटेरियल लाया जाए या कोई दूसरा मैग्नेट लाया जाए तो इट एक्सपीरियंस द फोर्स। अब अगर ये हर जगह सेम फोर्स करेगा तो उसको हम कहेंगे uniform magnetic field, uniform magnetic field, magnetic field मतलब अब हर जगह का मतलब ये नहीं है कि मैग्नेट से दूर जाओगे फोर्स सेम रहेगा। अगर हम मैग्नेट से 10 सेंटीमीटर दूर जा रहे हैं तो 10 सेंटीमीटर के किसी भी रेंज में वहां जाएंगे तो वहां जो फोर्स लगेगा वो सेम लगेगा, तो हम कहेंगे यूनिफॉर्म Magnetic फील्ड है। अगला है Magnetic पोल, दूसरा नंबर ये है। थर्ड है Magnetic पोल। अब आपको लग रहा होगा तो बहुत छोटी छोटी बातें हैं, हाँ बातें छोटी हैं। तो Magnetic पोल आप जानते हैं कि दो होते हैं, एक जो नॉर्थ डायरेक्शन में रुकता है उसको नॉर्थ पोल कहते हैं और साउथ में रुकता है वो साउथ पोल कहलाता है। और ये, ये एक बार मैग्नेट है, ये इसका, अब देखिए इसका, इसका जो पोल होता है वो पोल बिल्कुल कॉर्नर पे लाई नहीं करता, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल एंड पॉइंट पे लाई नहीं करता है, थोड़ा सा अंदर लाई करता है, ध्यान रखिएगा। तो ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, इसको कहते हैं Magnetic एक्सिस। तो आप कहेंगे the line, straight line joining the north and south pole is known as magnetic axis. और Magnetic एक्सिस के परपेंडिकुलर, ध्यान से सुनिएगा, Magnetic एक्सिस के परपेंडिकुलर और मैग्नेट के मिड पॉइंट से जो लाइन जाएगी उसको कहेंगे Magnetic इक्वेटर। Magnetic इक्वेटर, ये छोटे-छोटे नाम हैं जिनमें बोर्ड में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसको कहते हैं Magnetic इक्वेटर। एक होती है Magnetic लेंथ, Magnetic लेंथ एक कहलाएगी Magnetic लेंथ और एक कहलाएगी ज्योमेट्रिकल लेंथ, ज्योमेट्रिकल लेंथ।
देखो Magnetic लेंथ क्या होती है, अभी हम बता रहे थे कि साउथ पोल और नॉर्थ पोल जो होता है मैग्नेट का, वो बिल्कुल मैग्नेट के एंड में नहीं होता है, वो थोड़ा सा एंड से थोड़ा अंदर होता है। तो देखिए ध्यान से, अगर मैं एक बार मैग्नेट बना लूं, ये बार मैग्नेट है, तो यहां इस कॉर्नर से लेकर के यहां तक की पूरी जो लेंथ है वो आपकी ज्योमेट्रिकल लेंथ है, ज्योमेट्री के हिसाब से जो हम मेजर कर रहे हैं। और जो ये नॉर्थ और साउथ पोल हैं, ये, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, ये जो होता है उसे कहते हैं Magnetic लेंथ। Magnetic लेंथ ये बहुत टफ चीजें नहीं है, लेकिन बेसिक चीजें हैं, इसे नोट कर लें और थोड़ा सा बस ध्यान से देख लें, अपने आप डेफिनेशन बन जाएगी। इसको नोट करिए। अब देखिए, चूंकि अगर किसी मैग्नेट को हम सिंपल एग्जांपल बार मैग्नेट का लेंगे, अगर किसी मैग्नेट को किसी एक्सटर्नल Magnetic फील्ड में रखा जाए तो एक्सटर्नल Magnetic फील्ड क्या करता है, उस मैग्नेट को अपनी डायरेक्शन में अलाइन करने की कोशिश करता है। बिल्कुल एग्जांपल आप लीजिए, जैसे, अ, इलेक्ट्रिक डायपोल में होता था। तो चूंकि मैग्नेट एक डायपोल है, उसमें एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है, और इसको किसी एक्सटर्नल Magnetic फील्ड में रखने पर वो फील्ड इसको अलाइन करने की कोशिश करता है, मूव करने की कोशिश करता है, तो इसमें मोमेंट होता है। तो लिखिए magnetic dipole moment, <clears throat> magnetic dipole moment, magnetic dipole moment. अब देखिए जरा इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की डेफिनेशन बताइए। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट क्या होती है, याद नहीं है। जब, जब जो दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस बहुत स्मॉल लेंथ पे रखे गए थे तो जो सिस्टम बना था उसको कहते थे हम इलेक्ट्रिक डायपोल, इतना तो याद है। और कोई एक चार्ज और दोनों चार्जेस के बीच की जो डिस्टेंस का जो प्रोडक्ट था उसको हमने कहा था इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट, याद आया। और उसकी डायरेक्शन क्या थी, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या थी, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव। उसी प्रकार से यहां पर जो Magnetic डायपोल मोमेंट होता है तो इसमें एक होती है, जैसे वहां चार्ज हम लेते थे ना, यहां पोल स्ट्रेंथ ली जाती है। अब पोल की स्ट्रेंथ मेजर करने का अपना तरीका उनका होता है, वो दे देते हैं। तो लिखिएगा the magnetic dipole moment, the magnetic dipole moment is the product of, is the product of pole strength. Pole strength को आप लिख दीजिए क्यू एम, बिल्कुल जैसे आपका इलेक्ट्रिक डायपोल होता है उसी तरीके से इसको एक्सप्लेन किया गया है। क्यू एम ये पोल स्ट्रेंथ को इंडिकेट करने का तरीका होता है, वो वैल्यू दे देते हैं पोल स्ट्रेंथ की, जैसे चार्ज की वैल्यू देते हैं ना, कितने कूलाम इतने कूलाम, उसी प्रकार से हर मैग्नेट की पोल स्ट्रेंथ होती है वो देते हैं वो। तो the magnetic dipole moment is the product of pole strength and the magnetic length, and the magnetic length, और Magnetic लेंथ को लिखिएगा टू एल एंड गिवन बाई, अब देखो Magnetic डायपोल मोमेंट चाहिए, Magnetic डायपोल मोमेंट, इसको स्मॉल एम से इंडिकेट किया गया है और इसकी वैल्यू होती है pole strength multiplied by length. ये क्रॉस प्रोडक्ट नहीं है, इनटू लिखा हुआ है, इसमें जो लेंथ है और एम को वेक्टर क्वांटिटी माना जाता है। ये Magnetic डायपोल मोमेंट होता है। और जैसे उसकी डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव होती थी, इसकी डायरेक्शन होती है south pole to north pole. तो लिखिए डायरेक्टेड टू, ये याद कर लीजिएगा, directed to south pole to north pole, ये याद कर लीजिएगा इसको। ये होता है Magnetic डायपोल मोमेंट। लिख लिया। अब देखिए, जैसे इलेक्ट्रिक डायपोल की वजह से आपने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था, end on position, broad side on position, वैसे Magnetic डायपोल की वजह से भी ये पोजीशन पे Magnetic फील्ड है, लेकिन ये सिलेबस से हटा दिया गया, इसलिए उसकी बात हम नहीं करने जा रहे हैं। अब हेडिंग डालिए, बहुत इंपॉर्टेंट, यहां से स्टार्ट करते हैं, उसके पहले कुछ बातें करते हैं। देखिए एक्चुअली किसी सब्सटेंस में Magnetic फील्ड होता किस कारण से है, क्यों वो मैग्नेटाइज हो जाता है भाई? तो आपने पढ़ा है कि एक्चुअली में ये आपका जो मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन पर डिपेंड करता है। जब electron one directional motion create करते हैं, जब चलना शुरू कर देते हैं, यानी एक करंट लूप बनाने लगते हैं, तो मैग्नेट हो जाता है। यही पढ़ा है ना आपने। यानी अगर इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट में घूम रहा होगा तो एक छोटा सा करंट लूप बना रहा होगा, जरा थोड़ा रिस्पॉन्ड करिएगा कि कुछ और बताना चाहते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट पे घूम रहा होगा तो छोटा सा करंट लूप बना रहा होगा, और हम जानते हैं कि करंट जब ऐसे फ्लो होती है इस डायरेक्शन में तो मैग्नेटिक फील्ड ऊपर की ओर होता है, और अगर ऐसे फ्लो होती है तो ये डायरेक्शन होती है। ठीक है, अब जरा समझिएगा, मैं इलेक्ट्रॉन को मूव करा रहा हूं। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, आप अपने आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आप इस प्रकार से एक कॉइल बनाइएगा, अपनी उंगली में ही बना लीजिएगा, और इलेक्ट्रॉन को इधर मूव करा दीजिएगा। तो अपनी पेन से हम इस डायरेक्शन में एरो बनाते हैं, तीन ऐसे ऐसे अपनी उंगली में हमने ऐसे एरो बना लिए हैं, ये ऐसे बनाए हैं, आप बना लीजिए अपने हाथ से। केवल समझने की हम बात कर रहे हैं। अब हम जब ऊपर से देखेंगे तो हमें लगेगा कि एरो ऐसे घूम रहे हैं, यानी ये कौन सा वाइज है, क्लॉकवाइज घूम रहे हैं। ठीक है, तो क्लॉकवाइज अगर घूम रहे हैं, ये सॉरी इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूं, इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहे हैं तो करंट ऐसे फ्लो हो रही होगी, सही मैं कह रहा हूं। अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर रहे हैं तो करंट ऐसे घूम रही होगी, तो ऊपर नॉर्थ पोल होगा, सही कह रहा हूं। और जब नीचे से हम देखेंगे तो हमको लगेगा इलेक्ट्रॉन उल्टा घूम रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहे हैं। अगर नीचे से देखेंगे तो मुझे लगेगा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, तो नीचे साउथ पोल लगेगा। तो उसी कॉइल को अगर हम ऊपर से देखते हैं तो नॉर्थ पोल और नीचे से देखते हैं तो साउथ पोल। तो कहने का मतलब है अगर किसी कॉइल में करंट फ्लो हो रही है तो वो करंट कैरिंग जो कॉइल है वो एक छोटा सा मैग्नेट है जिसमें ऊपर साउथ पोल है, नीचे नॉर्थ पोल है। बात समझ में आई? तो मैं बात क्या करने जा रहा हूं, मैं कह रहा हूं भाई एक इलेक्ट्रॉन है, वो अपने एक एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रहा है। देखो इलेक्ट्रॉन पे दो प्रकार की रोटेशन होते हैं, एक तो स्पिन होती है और एक वो ऑर्बिट में घूमते हैं। तो मैं ऑर्बिट की बात कर रहा हूं, जबकि ऑर्बिट में अगर एक चक्कर लगाएगा तो स्पिन करेगा करोड़ों बार। तो सबसे ज्यादा magnetism किसकी वजह से क्रिएट होगा? स्पिन की वजह से। लेकिन हम ऑर्बिट में मूव कराने जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन को, और मैं कहूंगा ऑर्बिट में मूव करता हुआ इलेक्ट्रॉन एक छोटा सा मैग्नेट बनाता है, उसी मैग्नेटिक फील्ड के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ठीक है, तो हेडिंग डालिए, magnetic dipole moment of a revolving electron. Magnetic dipole moment of a revolving electron. Magnetic dipole moment of a revolving electron.
ऐसा क्यों बोला हमने? हमने कहा एक रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन, अगर किसी ऑर्बिट में कोई इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो वो करंट लूप बना रहा है, और करंट लूप को देख करके हमने आइडिया लगा दिया है कि करंट लूप एक तरफ से नॉर्थ पोल की तरह और एक तरफ से साउथ पोल तरह बिहेव करता है। ठीक है, देखिए हमने कहा सपोज ये एक ऑर्बिट है, ये एक ऑर्बिट है और इसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है। ये इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस है जो कि पॉजिटिव होगा, और इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है उस ऑर्बिट के रेडियस को मैंने आर मान लिया, और ये इलेक्ट्रॉन का मोशन है, ये इलेक्ट्रॉन का मोशन है। तो करंट किधर फ्लो हो रही होगी? देखिए इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव करा रहे हो आप, ऐसे, ये ऑर्बिट, ये हमने जो प्लेन रखा है वो ऐसे रखी है ऑर्बिट, ऐसे ऐसे रखी है ये वाली गोल। अब चूंकि इसमें ऐसे रखा रख नहीं सकते हैं, और आप स्ट्रेट बना दीजिएगा ठीक रहेगा, ऐसे सीधी बना दीजिए। तो इसका जो करंट उल्टा फ्लो होगी तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा? डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो उसी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं, जरा समझिएगा। आपने मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट को आई इंटू ए पढ़ा था ना, जब आप करंट में गए थे तो एन आई ए पढ़ा था ना, एन आई ए, उसको किससे इंडिकेट किया था? एम से। वही अभी हम जो Q M into two L लिखे थे उसको एम से किया था ना। क्योंकि यहां पर बहुत बार एम यूज होगा मैग्नेट के लिए, इसलिए यहां पर उन्होंने इसका नाम चेंज किया है म्यू, म्यू एल। आप कुछ भी कर सकते हैं, एम लिख सकते हैं, कोई उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। क्योंकि यहां पर बहुत बार मैग्नेट आएगा और कई बार उसके नाम चेंज होंगे, इसलिए इंडिकेशंस अलग-अलग होंगे, ठीक है। तो आपको जरूरत किस चीज की पड़ेगी? आई की। आई किसकी वजह से है? चार्ज की वजह से है। तो I is equal to क्या होगा? Q by T. तो Q हम लेंगे इलेक्ट्रॉन का चार्ज और T लेंगे हम टाइम पीरियड। हम बताने जा रहे हैं कि कहां से प्रूफ करना है आपको। अच्छा, E और T क्या होगा? डिस्टेंस अपान वेलोसिटी, तो E V upon two pi R. तो यहां से स्टार्ट करके यहां पहुंच सकते हैं आप, बस हो गया। तो आप कहेंगे जब इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो इक्विवेलेंट करंट कितनी फ्लो हो रही है? Q by T, Q by T. तो Q का मतलब यहां क्या है? इलेक्ट्रॉन, और T का मतलब कौन सा टाइम पीरियड है? T है यहां पर। अच्छा, E अपान T क्या होगा? Two pi R upon velocity, यानी कि E V upon two pi R. ये हो गई करंट, इक्विवेलेंट करंट जो इलेक्ट्रॉन के मोशन की वजह से जो है फ्लो हो रही है। तो जो ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट होगा, सो चाहे मैग्नेटिक मोमेंट कहें चाहे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कहें, so magnetic dipole moment, magnetic डाइपोल मोमेंट किसकी वजह से हो रहा है भाई? ये ये हो रहा है due to the orbital motion of electron, जिसको ऑर्बिटल Magnetic मोमेंट भी कहते हैं, और orbital magnetic moment, orbital magnetic moment भी कहा जाता है। तो इसका नाम दिया है mu L is equal to, क्या फॉर्मूला हमने बताया, आई इंटू ए। वैल्यू रख दो उठा करके, यहां लिख रहा हूं मैं, mu L is equal to I हो गया E V upon two pi R और इंटू और ए हो गया पाई आर स्क्वायर। तो ई पाई पाई कट गया, आर आर कट गया, क्या बचेगा, ई वी आर अपान टू। तो ये ऑर्बिटल Magnetic मोमेंट का फार्मूला है, या जो आप डाइपोल मोमेंट कहते थे एम, वही ये लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये ऑर्बिटल Magnetic मोमेंट का फार्मूला है। इसकी डायरेक्शन क्या होगी भाई? देखो इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा है और ये ये करंट ऐसे फ्लो हो रही है, तो ये Magnetic फील्ड की डायरेक्शन नीचे की ओर होगी, और जिधर Magnetic फील्ड की डायरेक्शन है उसी तरफ ये Magnetic मोमेंट होगा। तो ये आपका orbital magnetic moment mu L होगा। फिर समझिएगा, ये बताइए मैग्नेट के अंदर Magnetic फील्ड किधर से किधर जाता है? मैग्नेट के अंदर Magnetic फील्ड किधर से किधर जाता है? और आपको अभी Magnetic डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या बताई गई है, यानी हम हमारा जो टिप जिधर नॉर्थ जा रहा होगा उधर ही Magnetic डाइपोल मोमेंट होगा कि नहीं होगा? तो मेरा नॉर्थ किधर जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा नहीं जा रहा है, तो Magnetic डाइपोल मोमेंट भी नीचे की तरफ जाएगा। समझ में आ रही बात? अब देखिए, ठीक है, नोट कर लिया। अब देखिए, चूंकि इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन के पास इसका खुद का एंगुलर मोमेंटम है, तो एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा, ये हो गया टॉपिक। इसके कुछ रिलेशंस बताए गए हैं। Angular momentum of electron, angular momentum of electron, angular momentum को कहीं कहीं पर जे से कहीं कहीं पर एल से लिखते हैं, मैं एल लिख रहा हूं। एंगुलर मोमेंटम का फार्मूला क्या होता है, what is the formula of angular momentum? Angular momentum eleventh class में पढ़ा होगा, अब आप कहेंगे बहुत पुराना है, एंगुलर मोमेंटम का M V R, moment of the linear momentum. जरा ध्यान करिए, moment of the linear momentum. देखो जब आप फोर्स का मोमेंट निकालते थे तो फोर्स इंटू आर करते थे, और ये डेफिनेशन होती moment of the linear momentum, तो लीनियर मोमेंटम इंटू आर, और ये एम वी होता है तो एम वी इंटू आर। तो ये लीनियर, ये आपका एंगुलर मोमेंटम हो गया एम वी आर। एम क्या यहां पर है? अब एम बहुत सारे आ गए, Magnetic डायपोल मोमेंट भी है, तो एम को हम लिखेंगे M E, E indicate for mass of electron into V into R. ये एंगुलर मोमेंटम हो गया। इसको जो आपने ये Magnetic डायपोल मोमेंट को वन मान लो, इसको टू मान लो। अब बताओ इस एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन क्या होगी? एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन क्या होगी बता रहे हो कि हम बताएं? आपने एंगुलर वेलोसिटी पढ़ी होगी, एंगुलर एक्सेलरेशन पढ़ा होगा, पढ़ा है ना? देखो अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव करती है, सर्कुलर पाथ में, तो अगर मैं बॉडी के पीछे पीछे भागूं तो आप कहेंगे वो लीनियर मोशन उसमें हो रहा है, वो जो है थोड़ा डिस्टेंस कवर कर रही है। और आप सेंटर पे खड़े होकर उसको देखो ऐसे ऐसे, तो आप कहेंगे उसमें एंगुलर चीज हो रही है। तो एंगुलर जो चीज होती है वो सेंटर पे होती है या एक्सिस पे होती है, और जो लीनियर चीज होती है चाहे वो डिस्प्लेसमेंट हो चाहे वेलोसिटी, वो उसके सरकमफ्रेंस पे होती है। तो एंगुलर की डायरेक्शन हमेशा कैसे होती है, देखिए ध्यान से, अगर बॉडी ऐसे चल रही है तो ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, ये एंगुलर वेलोसिटी है, ये एंगुलर एक्सेलरेशन है, सब कुछ ये है। तो देखो ये इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा था, करंट ऐसे फ्लो हो रही थी, इसलिए हमने जो Magnetic डायपोल मोमेंट तो नीचे लिया है, लेकिन इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा है, वेलोसिटी इधर की तरफ है, तो एंगुलर चीज जो होगी वो ऊपर की ओर होगी, ये एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन होगी। समझ में आई बात? तो मैं अब एंगुलर मोमेंटम और Magnetic डायपोल मोमेंट में रिलेशन निकालने जा रहा हूं, तो दोनों को डिवाइड कर दो, dividing equation one and two. तो ये होगा म्यू एल, कंफ्यूज मत होना, ये एम है Magnetic डायपोल मोमेंट जो अभी एम हमने पढ़ा है, Q M into two L upon capital L is equal to, ये है E V R upon two into M E into V R. V R V R cancel हो गया तो आ गया ई अपान टू एम ई। ये एम ई क्या है? मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो म्यू एल की जो वैल्यू आएगी, mu L is equal to E upon two M E into L. ये आपका, अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूं, in vector form, in vector form. साफ साफ दिख रहा है कि म्यू एल और एल की डायरेक्शन अपोजिट है, तो आप सेम वेक्टर चढ़ाएंगे यहां पर, mu L is equal to E upon two M E into L, L और म्यू एल पर लगा दो वेक्टर और बीच में नेगेटिव साइन लगा दो। तो ये बात समझ में आई। अब एक नोट लिखिए, कुछ और प्रूफ कराने जा रहे हैं इसी में। एक नोट लिखिए, according to Bohr's quantization, note लिखिएगा, according to Bohr's quantization, quantization क्या होता है, क्वांटाइजेशन इनका, बोर्स क्वांटाइजेशन क्या होता है बताइए, मालूम है? बोर्स का क्वांटाइजेशन थ्योरी क्या कहती है? नहीं याद है तो मना कर सकते हैं, हम बता देंगे। आपने एटम वगैरह पढ़ लिया होगा ना सब। तो बोर्स क्वांटाइजेशन थ्योरी क्या कहती है, थोड़ा सा पीछे की बात याद करते हैं। जब न्यूक्लियस की खोज हुई तो रदरफोर्ड साहब ने की थी, अब मालूम होगा। और रदरफोर्ड ने कहा था कि इलेक्ट्रॉन जो पॉजिटिव चार्ज एक जगह होता है और इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर हर पॉसिबल ऑर्बिट पे चक्कर लगाया करते हैं, यही तो कहा था उन्होंने, बोलते रहिए। लेकिन प्लैंक्स थ्योरी क्या कहती है, प्लैंक्स क्या रेडिएशन थ्योरी कहती है कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल लगातार मोशन में रहेगा तो एनर्जी रेडिएट करता रहेगा, यानी ये इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता रहेगा तो एनर्जी रेडिएट करता रहेगा। और चूंकि ये न्यूक्लियस टप्पा मारे बैठा है इस पे, इसको खींच रहा अपनी तरफ, और जैसे ही इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी खत्म हो जाएगी या कम होने लगेगी, ये अल्टीमेटली लौट के आएगा और न्यूक्लियस में गिर जाएगा। और इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस में गिरना यानी एटम का एग्जिस्टेंस समाप्त हो जाना, यही होता है। तो बोर साहब ने कहा ऐसा नहीं हो सकता। ध्यान रखिएगा, बोर्स जो है वो रदरफोर्ड के स्टूडेंट थे, उन्हीं के साथ काम करते थे। बोर साहब ने कहा कि इलेक्ट्रॉन हर पॉसिबल ऑर्बिट में चक्कर नहीं लगाता, इलेक्ट्रॉन उन्हीं में चक्कर लगाता है जहां पर उसका angular momentum h upon two pi का मल्टीपल होता है। याद आई? यानी अगर पहली ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है तो उसका angular momentum one h upon two pi होगा, दूसरी ऑर्बिट में है तो two h upon two pi होगा, three h upon two pi होगा, हाफ एच नहीं हो सकता वो, या तो पहली में रहेगा या दूसरी में रहेगा, उसके बीच में इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकता। और अगर वो पहली ऑर्बिट में है और उसका angular momentum h upon two pi है तो उसको हम कहेंगे कि वो उसकी एनर्जी लेवल है और वहां पर मूव कर, मोशन करता हुआ इलेक्ट्रॉन एनर्जी रेडिएट नहीं करता। समझ में आई बात?
ये बोर्स थ्योरी थी, लेकिन एक बात समझ लीजिएगा, बोर्स साहब ने सिंगल इलेक्ट्रॉन थ्योरी दी थी। इसके बाद बोर्स के स्टूडेंट थे श्रोडिंजर, जिन्होंने आगे थ्योरी दी है। फिलहाल श्रोडिंजर को अभी हम बात नहीं करते हैं, बोर्स थ्योरी की बात करते हैं। बोर्स क्वांटाइजेशन थ्योरी क्या कहती है? वो कहती है कि M E into V R, यानी कि angular momentum of electron should equal to N into H upon two pi, यानी किसी भी इलेक्ट्रॉन का जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो एच अपान टू पाई का मल्टीपल होना चाहिए। इसको मैं किससे इंडिकेट करता हूं? एल से। तो मैं M E into V R नहीं लिखता हूं, मैं इसको एल लिख देता हूं। तो एल की वैल्यू होगी N H upon two pi. तो इस एल की वैल्यू उठाते हैं और इक्वेशन नंबर ये इसको डाल दीजिए क्या, थ्री, थ्री में रख देते हैं। तो लिखिए putting the value of L in equation number three, putting L in equation three, तो ये क्या आएगा, mu L is equal to E upon two M E into N into H upon two pi. तो इसको जब मैं कैलकुलेट करूंगा, एन को अलग कर देता हूं, तो आएगा E H upon four pi M E, ये म्यू एल आ गया। ठीक है, एक्चुअली ये क्या निकला है, ये एंथ ऑर्बिट में रोटेट करते हुए इलेक्ट्रॉन का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है। Magnetic dipole moment of the electron revolving in nth orbit. ठीक है, इसको नोट करिए, इसी में इक्वल टू आगे करके लिख लीजिएगा। ये क्या है, magnetic moment, magnetic moment of electron revolving, revolving in nth orbit, nth orbit. तो विजिबल है ना व्हाट आई एम राइटिंग, ये लिख लीजिएगा, बता दीजिएगा।
ये हो गया। यह है magnetic moment of electron revolving in nth orbit. अब देखिए एक वर्ड हमने लिखा है बोर्स मैग्नेटॉन, ये विजिबल है ना what I am writing, Bohr's magneton. ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत बार बोर्ड में दिक्कत करता है। देखिए है कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बोर साहब ने कहा कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन एटम का इलेक्ट्रॉन पहली ऑर्बिट में है तो उसके मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट को हम बोर्स मैग्नेटॉन कहते हैं। यानी Bohr's magneton is what? Bohr's magneton is the magnetic moment of the electron revolving in the first orbit of hydrogen atom. तो लिखिएगा, it is defined as, it is defined as the magnetic moment, magnetic moment of electron, of electron ना लिखिएगा क्यों इलेक्ट्रॉन का मैग्नेटिक मोमेंट नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, वो एक मैग्नेट बनाता है, उसका होता है। लिखिए magnetic moment associated with an electron, मतलब इलेक्ट्रॉन से एसोसिएट होता है, उसकी वजह से होता है। Magnetic moment associated with an electron due to its orbital motion, due to its orbital motion. हाँ क्या बताएं, पहले, पहले समझ में आया हमने क्या बोला है? अगर पहले सुन लीजिए, बोर्स मैग्नेटॉन क्या होता है मैं बता रहा हूं। अगर कोई इलेक्ट्र-, हाइड्रोजन एटम का इलेक्ट्रॉन अपनी पहली ऑर्बिट में मूव करता है तो उसका जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होता है उसी को हम बोर्स मैग्नेटॉन कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया? तो लिखिएगा it is defined as the magnetic moment, it is defined as the magnetic moment associated with an electron, associated with an electron due to its orbital motion, due to its orbital motion in the first orbit of hydrogen atom, in the first orbit of hydrogen atom. इसका मतलब ये जो फार्मूला मेरा है ना, ये यहां n को 1 रख दें काम चल जाएगा।
तो यानी कि आपका जो म्यू बी है, इसको कहते हैं म्यू बी। म्यू बी मतलब Magnetic डायपोल मोमेंट की minimum value, M I N minimum क्या होगा, E H upon four pi M E. अब बताओ ई फिक्स है, आप जानते हैं ई क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज आप जानते हैं, आप जानते हैं एच क्या होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जानते हैं, तो अगर चाहें तो इसकी वैल्यू भी आप निकाल सकते हैं। तो चाहो तो वैल्यू रख करके इसकी वैल्यू निकाल सकते हो। ये वैल्यू निकली है nine point two seven into ten to power minus twenty four, nine point two seven into ten to power minus twenty four. अब बताओ इसकी यूनिट क्या होगी? Magnetic डायपोल मोमेंट का एक सस्ता सा फार्मूला था आई ए, अभी हमने बताया था एम बराबर, तो ये ampere metre square, ampere metre square इसकी यूनिट होती है। बोर्स मैग्नेटॉन बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में बहुत पूछा जाता है। एक छोटा सा क्वेश्चन बन के आता है, व्हाट इज बोर्स मैग्नेटॉन, तो आप क्या कहेंगे, हाइड्रोजन एटम के इलेक्ट्रॉन अगर जो फर्स्ट ऑर्बिट में मूव कर रहा हो उसके Magnetic मोमेंट को या Magnetic डायपोल मोमेंट को बोर्स मैग्नेटॉन कहते हैं। हो गया। अब समझिएगा, मैं कुछ बहुत अच्छी अच्छी बातें बताने जा रहा हूं, टेक्निकल वर्ड्स हैं, उन्हें पकड़ने की कोशिश करिएगा, पकड़ में आ जाए तो, क्योंकि सब में magnetisation magnetisation आएगा लेकिन उसका मतलब अलग-अलग होगा, वो सावधान से पढ़िएगा। हेडिंग डालिए, some important terms used, some important terms used to describe magnetic properties of material. Some important terms used to describe magnetic properties of material. Chapter का नाम ही है magnetism एंड matter. अब किसी मटेरियल की Magnetic प्रॉपर्टीज के आधार पे उनके कुछ नेमिंग दिए गए हैं, जरा सावधान, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको पूरा समझ में आ जाए। तो देखिए, पहले लिखिए मैग्नेटाइजिंग फील्ड, नंबर वन लिखिए मैग्नेटाइजिंग फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड।
देखो इसके वर्ड पे जाइएगा क्योंकि इंडिकेशन अलग-अलग बुक में अलग-अलग होते हैं, मतलब समझिएगा मैग्नेटाइजिंग फील्ड होता क्या है। सुनिएगा, कोई सोलेनाइड, सोलेनाइड में जब करंट फ्लो होती है तो एक Magnetic फील्ड बनाता है। कितना बनाता है? तो हमने कहा भाई देखिए जितनी, चूंकि Magnetic फील्ड कौन बना रहा है, करंट बना रहा है, तो हमने कहा कितनी Magnetic फील्ड बना रहा है, तो आपने कहा जितनी करंट फ्लो हो रही है उतना ही Magnetic फील्ड बन रहा है। तो सोलेनाइड Magnetic फील्ड बनाता है अपनी करंट के बराबर, क्योंकि अगर उसमें एन टर्न्स हैं तो उतने ही गुना करंट फ्लो होगी, तो Magnetic फील्ड बनाएगा एन आई। तो सोलेनाइड कितनी करंट बनाता है, एन इंटू आई। ये बात समझ में आई? अब सोलेनाइड के अंदर है वैक्यूम, सोलेनाइड ने जैसे ही Magnetic फील्ड बनाया, मान लिया उसने बनाया ये 50, और हम चूंकि सोलेनाइड से चिपक के तो बैठे नहीं हुए हैं, हम जो बीच में जो कॉइल था वो एरिया जो था उसका वैक्यूम वाला वहां बैठे हुए हैं, हमको Magnetic फील्ड मिला 40। क्यों भाई, क्या गड़बड़ हो गया? जैसे ही Magnetic फील्ड बना, मीडियम की परमेबिलिटी ने उसको क्या किया, म्यू नॉट टाइम्स कर दिया। ये Magnetic फील्ड मिला आपको, समझ में आ रही बात? सोलेनाइड ने कितना बनाया, एन आई बनाया, और बना के जैसे ही मीडियम में छोड़ा तो मीडियम में जो हमको मिला, वैक्यूम जो था उसके अंदर हमको मिला म्यू नॉट एन आई, यही मिला ना। अब अगर हम Magnetic मटेरियल हैं तो वो वाला जो फील्ड है ये वाला, ये हमको मैग्नेटाइज करेगा, इसी को कहते हैं magnetising field, mu naught N I. बात समझ में आई? बात समझ में आई नहीं? अभी हम लिखवा रहे हैं, बात समझ में आई? मतलब उस सोलेनाइड ने बनाया था एन आई, लेकिन जैसे ही वहां से बाहर निकल के आया वैसे ही बाहर मीडियम था वैक्यूम, तो वैक्यूम ने क्या किया, उसको कट कर दिया, क्योंकि वैक्यूम की अपनी परमिबिलिटी होती है, वो कट कर देता है, कम कर देता है। जो कम आया मेरे पास और मैं था Magnetic मटेरियल, उसने कहा भाई साहब हम आ गए हैं, हम आपको मैग्नेटाइज करेंगे। तो हमने कहा तुम्हारी वैल्यू क्या है? बोले भाई साहब ने तो एन आई बनाई थी, लेकिन मीडियम ने काट के हमको बना दिया म्यू नॉट एन आई, अब मैं आपको मैग्नेटाइज करूंगा। वही मैग्नेटाइजिंग फील्ड है जो मेरे पास मुझको मैग्नेटाइज करने के लिए आया था। समझ में बात आई नहीं आई? थोड़ा रिस्पॉन्ड करिए, लिखिए the magnetic field in vacuum, the magnetic field in vacuum कौन सा, ये mu naught N I. The magnetic field in vacuum which induces magnetism, वो इंड्यूस करता है। देखिए ध्यान से, Magnetic फील्ड क्या कर रहा है वैक्यूम में, वो हमको इंड्यूस कर रहा है, वो हमको मैग्नेटाइज करने की कोशिश कर रहा है, हमारे अंदर जा रहा है, हमको मैग्नेट बना रहा है। तो, तो विच क्या लिखा, in vacuum which induces magnetism is called magnetizing field, is called magnetizing field. समझ में आ गई बात पक्का? तो नीचे लिखिए, the magnetizing field inside the solenoid is given by B zero is equal to mu naught N I. Magnetizing field in vacuum या magneti-, magnetizing field inside the solenoid is given by mu naught N I. अच्छा, ये पहला वर्ड पकड़ में आ गया बिल्कुल पक्का पक्का। किसकी वजह से हो रहा था? करंट की वजह से। अब लिखिए Magnetic इंडक्शन, Magnetic इंडक्शन, इंडक्शन। देखो जरा समझिएगा। अब हम हैं Magnetic मटेरियल, हम छोड़ दीजिए, एक आयरन कोर है, एक लोहे का टुकड़ा है जो मैग्नेट नहीं है, और वो सोलेनाइड के अंदर रख दिया गया ऐसे। जब सोलेनाइड के अंदर रखा गया, सोलेनाइड ने इतनी करंट बाहर भेज रखी है, बाहर मतलब बाहर तो एनआई भेज रखी थी, लेकिन मीडियम ने अपनी परमिबिलिटी के हिसाब से इतनी Magnetic फील्ड भेज रखी है। अब वो लोहे का टुकड़ा इस Magnetic फील्ड में आया तो इतना Magnetic फील्ड उस लोहे के टुकड़े के अंदर गया और लोहे के टुकड़े को मैग्नेटाइज करना शुरू किया। Magnetisation में होता क्या, एक्शन क्या होता है लोहे के टुकड़े के अंदर? Magnetisation में उस टुकड़े के अंदर एक्शन क्या होता है? समझ में ना आ रहा हो तो बोल दिया करें कि नहीं मालूम, क्योंकि बहुत जब बिल्कुल आप फील करोगे तभी ये चीज समझ में आएगी, क्योंकि एग्जाम में बहुत दिक्कत कर देगा ये। Magnetisation में क्या एक्शन होता है? Magnetisation में जो उसके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसके जो एटम्स होते हैं, उनको वो अलाइन करने की कोशिश करता है। बात में नहीं आई है? अब देखो, जब इस वाले Magnetic फील्ड ने इलेक्ट्रॉन्स को अलाइन करना शुरू किया तो इलेक्ट्रॉन्स भी चलना शुरू कर दिए, यानी इलेक्ट्रॉन की खुद की एक करंट फ्लो होने लगी।
तो जब खुद की करंट फ्लो होने लगी तो उसका खुद का Magnetic फील्ड बनना शुरू हो गया, नहीं हो गया। अब उसके पास दो Magnetic फील्ड हो गए, उसके खुद के इलेक्ट्रॉन जो इधर उधर हौच-पौच मूव कर रहे थे, इस Magnetic फील्ड की वजह से एक तरफ चलना शुरू किए और एक करंट फ्लो करना शुरू की, तो उसके अंदर अपना खुद का Magnetic फील्ड हो गया, प्लस ये वाला Magnetic फील्ड तो था ही, यही दोनों मिला करके उसका टोटल Magnetic फील्ड होगा। इसी को कहते हैं हम Magnetic इंडक्शन। समझ में आई बात? अब लिखिए जरा, if a material is placed, if the material is placed, material मतलब Magnetic मटेरियल, मतलब आप अगर लकड़ी का टुकड़ा रखेंगे तो वो मैग्नेटाइज नहीं होगा। If a material is placed inside the solenoid, inside the solenoid, then, then the magnetic field, the magnetic field induced, the magnetic field induced in the material, the magnetic field induced in the material is given by, देखिए B material का जो B होगा वो होगा mu naught N I of material. Material के इलेक्ट्रॉन जो Magnetic फील्ड के कारण, इस वाले Magnetic फील्ड के कारण एक डायरेक्शन में चलने लगे थे, वो खुद एक करंट लूप बनाने लगे थे वन डायरेक्शनल, तो उसने जो Magnetic फील्ड क्रिएट किया वो है B M, mu naught N I M, where I M is the surface current of the material. ये सरफेस करंट है, ये मटेरियल के सरफेस पे जो करंट उसके इलेक्ट्रॉन के चलने की वजह से हुई है। अब बताइए टोटल Magnetic फील्ड उस सब्सटेंस के अंदर कितना होगा? तो टोटल Magnetic फील्ड कितना होगा बताइए? Total magnetic field, total magnetic field inside the material, the material, देखो इतना तो था ही, लेकिन इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन काम करना शुरू कर दिए, खुद अपनी इलेक्ट्रॉन बनाना शुरू कर दिए, तो इतना और क्रिएट हो गया बीएम। ये दोनों मिलकर के करंट जो दे रहे हैं इसी को हम कहते हैं Magnetic इंडक्शन। नोट करिए, तो लिखिए here B is called magnetic induction, magnetic induction.
अब हैं क्यों सोलेनाइड पढ़ाया नहीं गया आपको? Mu naught N I prove कराया हमने, ये वाला नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन जो हम कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं वो पीछे पढ़ाया जा चुका है ना आपको। इसमें, इसमें जो जो यूज हो रहा है वो पीछे पढ़ाया नहीं पढ़ाया गया आपको, तो उसी के नाम दे दिए। देखो हम पढ़ा वही चुके हैं, मटेरियल को रखा, उसने फील किया, हमने कहा ये इस वजह से हो रहा है, बस वो नाम चेंज हम कर रहे हैं केवल, काम वही पिछला वाला है, ठीक है। अब लिखिए magnetising field intensity, magnetising field intensity. बस नए नए वर्ड आएँगे, समझ लीजिएगा, बहुत अजीब टाइप के वर्ड हैं। Magnetising field intensity, magnetising field intensity, जरा समझिएगा, नाम से लग रहा है कोई फील्ड किसी सब्सटेंस को कितना मैग्नेटाइज कर सकता है, कर सकता है, वो उसकी मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी है। समझ में ही बात नहीं आई? अरे हम कितना अच्छा पढ़ा सकते हैं, अगर हम मैग्नेट हैं तुमको कितना मैग्नेटाइज कर सकते हैं, हम कर सकते हैं, वो हमारी एबिलिटी है कि कितना हम मैग्नेटाइज कर सकते हैं। तो कोई भी मैग्नेटिक फील्ड कितना सामने वाले मटेरियल को मैग्नेटाइज कर सकता है, वो उसकी इंटेंसिटी कहलाती है। समझ में आई बात? लिखिए, the, the ability of magnetizing field, the ability of magnetizing field, the ability of magnetizing field to magnetize a material medium, to magnetize a material medium is called magnetizing field intensity. नए नए वर्ड हैं, ध्यान से पढ़िएगा, बार बार हम कह रहे हैं। The ability of magnetization, magnetizing field to magnetize a material medium is called magnetizing field intensity और magnetic intensity, magnetizing field intensity और मैग्नेटिक इंटेंसिटी। देखो बात समझ में आई? देखो अभी हमने बताया था आपको कि भाई सोलेनाइड में अगर आई करंट फ्लो हो रही है, वो कितना मैग्नेटिक फील्ड बना रहा था, अगर सोलेनाइड में आई है, वो कितना बना रहा था, वो एनआई बना रहा था भाई, वो तो मीडियम ने गड़बड़ कर दिया। नहीं समझे? समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? वो अ-, मतलब मैं तो पढ़ा रहा था, एनआई पढ़ा रहा था, वो तो अब जैसे हम कुछ पढ़ा रहे थे आपने व्हाट्सएप मैसेज से चेक करना शुरू कर दिया, मीडियम ने गड़बड़ कर दिया, तो आधी बात समझ में नहीं आई, वही बात हुई। तो वो सोलेनाइड कितना मैग्नेटिक फील्ड बना रहा था एनआई, वो उसकी इंटेंसिटी थी, वो उतना ही उस मटेरियल को मैग्नेटाइज करता, लेकिन मीडियम ने गड़बड़ कर दिया, उसने कट कर दिया। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो यानी यहां उसको लिखेंगे, लिखो गिवन बाई एच बराबर एन आई, ये इतना मैग्नेटिक फील्ड वो बना रहा था, उसको एच से डिनोट करते हैं। वो इतना मैग्नेटिक फील्ड देता मटेरियल को, लेकिन क्या करें ये मीडियम का, मीडियम ने कट शॉर्ट कर दिया, कम कर दिया, इसलिए इतना फील्ड उस तक पहुंच नहीं पाया। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो एच बराबर एन आई। अच्छा, आप चूंकि पढ़ चुके हैं as B naught is equal to पढ़ाया आपने म्यू नॉट एन आई, तो B naught is equal to mu naught into H. अब देखो एच हम दे रहे थे उस मैग्नेट, जो मीडियम की परमिबिलिटी ने उसको म्यू नॉट टाइम्स कर दिया, इसलिए आपको कम वैल्यू मिली। तो एच की वैल्यू अगर हम निकालें तो एक फॉर्मूला बन जाएगा mu B naught upon mu naught. तो ये एच है, वैसे मेन ये एच है। ये बात समझ में आ गई कि जितना वो सोलेनाइड इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड बना रहा था उतना ही वो मैग्नेटाइज कर सकता, लेकिन मीडियम ने गड़बड़ कर दिया, इसलिए ऐसा हुआ। अच्छा, अगला पॉइंट लिखिए, नए नए वर्ड आ रहे हैं वो सावधानी से लिखिएगा। देखो ये क्या है, magnetising field intensity, magnetising field intensity हम कितना अच्छा पढ़ा सकते हैं। हम मैग्नेट हैं, हम मैग्नेटिक फील्ड बना रहे हैं, आप हैं मैग्नेटिक मटेरियल, आप कितना अच्छा पढ़ सकते हैं, कितना मैग्नेटाइज हो सकते हैं, इसको कहते हैं intensity of magnetisation. समझिएगा, मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी, मैग्नेट कितना मैग्नेटाइज कर सकता है, और intensity of magnetisation, वो सब्सटेंस कितना मैग्नेटाइज हो सकता है। समझ में आ रही बात? तो अब लिखिए intensity of magnetisation, बहुत कंफ्यूजिंग वाले वर्ड हैं। Intensity of magnetisation, intensity of magnetisation, देखो हमने किसी सब्सटेंस को Magnetic फील्ड में रखा, Magnetic फील्ड कितना मैग्नेटाइज कर सकता है, कर सकता है वो क्या था, मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी। उसने मैग्नेटाइज कर दिया, तो मैग्नेटाइज कर दिया मतलब क्या कर दिया, मतलब उस सब्सटेंस के इलेक्ट्रॉनों को, एटम्स को वन डायरेक्शन में चला दिया, ठीक है। अब ये हो सकता है उस एटम के उस, उस जो सब्सटेंस रखा था उसके सभी एटम्स चल दिए हों, हो सकता है 10% चले हों, हो सकता है 25% चले हों, हो सकता है कि नहीं हो सकता है, हो सकता है ना। तो इसका मतलब पर यूनिट वॉल्यूम में जितना उसके अंदर मैग्नेटाइजिंग डायपोल मोमेंट क्रिएट हुआ वो उसकी intensity of magnetisation है। वहां हम क्या करेंगे, पूरा मोमेंट जो आपको समझ में आया जितने क्वेश्चन, जितना, जितना मोमेंट क्रिएट हुआ उसको उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे उस, उस सब्सटेंस के। तो पर यूनिट वॉल्यूम जितना उसके अंदर Magnetic डायपोल क्रिएट हुआ मोमेंट, वही उसकी इंटेंसिटी है, उतना हम समझेंगे उतना वो मैग्नेटाइज हुआ। तो लिखिएगा the magnetic dipole moment, magnetic dipole moment bracket लिख दो स्मॉल एम, अभी हमने बताया था एम से डिनोट करते हैं। The magnetic dipole moment per unit volume, the magnetic dipole moment per unit volume of a magnetic, sorry, of a material, of a material, of a material when placed, when placed in a magnetizing field, in a magnetizing field, magnetizing field is called intensity of magnetization, is called intensity of magnetization and given by capital M is equal to small m upon volume, small m upon volume.
अब कुछ फार्मूले एक दो और बताने जा रहे हैं, उन्हें आप देख लें पहले। एक नोट लिखिए, एक नोट लिखिए, कुछ फार्मूले बनाने जा रहे हैं जो हम बता चुके हैं उन्हीं को दोबारा बता रहे हैं, लेकिन कुछ रिलेशंस हैं उन्हें हम बताने जा रहे हैं। एक नोट लिखिए, नोट नंबर वन लिखिए, नोट नंबर वन समझिएगा। अभी हम बता चुके हैं, वी नो दैट, अभी हम बता चुके हैं H is equal to N I होता है। ये क्या होता है? कोई मटेरियल, सॉरी, कोई सोलेनाइड कितना Magnetic फील्ड बना सकता है। और ये भी हमने बताया कि जो उसके बाहर Magnetic फील्ड मिलेगा वो होगा म्यू नॉट एन आई या mu naught times of H, ये आप जानते हैं, ठीक है। अब अगर किसी मटेरियल को Magnetic फील्ड में रख दिया जाए, if a material is placed, is placed inside the solenoid, inside the solenoid, अगर उसको सोलेनाइड के अंदर रख दिया जाए तो उसके अंदर भी एक Magnetic फील्ड क्रिएट हो जाएगा जिसको कहेंगे बी एम, और उसको भी हमने फॉर्मूला बताया म्यू नॉट, और हमने क्या बोला, जरा दे-, देखिए ध्यान से, एन आई एम बोला हमने, और इसको हमने माना capital M, mu naught into capital M, ये बी एम हो गया। देखो उस मटेरियल को Magnetic फील्ड में रखा गया था, ठीक है, Magnetic फील्ड ने उस मटेरियल को इतना मैग्नेटाइज किया, लेकिन उसके अंदर के इलेक्ट्रॉन रोटेट करने लगे और एक डायरेक्शन में चलने लगे और उसमें करंट फ्लो होना शुरू हो गई, उसका खुद का Magnetic फील्ड बना, वो था आपका बी एम। तो टोटल Magnetic फील्ड क्या होगा? Total magnetic field inside the material, inside the material जब निकालेंगे हम तो आएगा आपका B is equal to B naught plus B M, मतलब mu naught times of H plus mu naught times of M. Mu naught common हो गया, H प्लस एम, ये आपका एक फार्मूला प्रूफ होके आया।